Hey guys, welcome to PM Paathshaala. Guys, आज हम देखने जा रहे हैं 16 March 2023 का हिंदू एनालिसिस। गाइस, सबसे पहले न्यूज़ एनालिसिस स्टार्ट करने से पहले हम देखेंगे आज का कि हमारे प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो let's discuss first that questions. तो गाइस, पहला क्वेश्चन है कंसिडर द फॉलोइंग पेयर्स। आपको वेटलैंड और लेक लोकेशन से रिलेटेड आपको बताना है आंसर में। आपको क्या-क्या दिया हुआ है इसमें? आपको हुकेरा वेटलैंड दिया हुआ है जो कि पंजाब में बता रखा है। Second Renuka wetland Himachal Pradesh, Rudrasagar lake Tripura, Sasthamcotta lake Tamil Nadu. आपको इसमें करेक्ट पेयर चुनना है और बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है यहाँ पर with reference to web 3.0 consider the following statement. Guys, इसमें स्टेटमेंट दिया हुआ है, आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। पहला स्टेटमेंट है web 3.0 technology enables people to control their own data. Second में in web 3.0 world there can be blockchain based social networks. Third है web 3.0 is operated by users collectively rather than a corporation. इसमें से कोई जो भी स्टेटमेंट आपको करेक्ट लग रही है आप उसको कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है with reference to the software as a service SaaS, और इससे जुड़े कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं, आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। पहला है SaaS buyers can customize the user interface and can change data fields. Second option है SaaS users can access their data through their mobile devices. Third is Outlook, Hotmail and Yahoo Mail are forms of SaaS. तो आपको इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, 1 and 2, 2 and 3, 1 and 3 and 1 2 3। ठीक है, इसमें से आप सेलेक्ट करके आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट आज हम गाइस इंपॉर्टेंट न्यूज़ थोड़ा बात कर लेते हैं। रिसेंटली अभी Doha political declaration on LDCs हुआ है। वाई न्यूज़? क्योंकि फिफ्थ यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस था on the LDC, that is least developed countries, इसको कंक्लूड करा गया और इसका टॉपिक का नाम था that is Doha political declaration by the world leaders. Declaration का जो की आउटकम था the some second part of the LDC 5 conference, जिसका थीम रखा गया था from potential to prosperity in Qatar. ठीक है, तो ये याद रखना है आपको। अच्छा, कुछ इसके की हाईलाइट डिक्लेरेशन के याद रखने हैं दोहा प्रोग्राम ऑफ एक्शन के। इसका फोकस जो था गाइस वो ये था कि 10 ईयर का प्लान करा जाएगा। 46 जो मोस्ट वल्नरेबल कंट्रीज़ हैं जो एसडीजी के कहीं भी ट्रैक नहीं कर पा रही हैं उनसे रिलेटेड ये काम किया जाएगा। तो इसका लिए डिकेड सेलेक्ट किया गया है डिक्लेरेशन फॉर पॉलिटिकल वाला। आपका दोहा पॉलिटिकल डिक्लेरेशन में क्या सारा गया, डिकेड बनाया गया है 2022 से 2031 तक का, ताकि जो फर्स्ट पार्ट है एल डी सी 5 कॉन्फ्रेंस का वो हो और न्यू दिल्ली न्यूयॉर्क में जैसे कि मार्च में हुआ भी था यूएस में। तो इसमें छः सिक्स के आपके एरियाज़ हैं। इसमें क्या क्या एरियाज़ हैं, कैसे कैसे हम एल डी सीज़ को ख़त्म करना है, उनकी प्रॉब्लम्स को ख़त्म करना है। सबसे पहला काम इन्होंने बोला है इरेडिकेटिंग पॉवर्टी। ठीक है, सबसे पहले गरीबी हटानी ज़रूरी है। दूसरा यहाँ पर बोला जा रहा है leveraging the potential of science and technology, ताकि वो अपनी मल्टी डायमेंशनल वल्नरेबिलिटी से दूर हो और एसडीजी डेवलपमेंट गोल्स को फुलफिल भी कर पाएँ। क्लाइमेट चेंज अलग पैरामीटर है ना, वो भी ज़रूरी है। तो एड्रेस करना क्लाइमेट चेंज, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन से और कोविड नाइन्टीन के शॉक से कैसे वापस बच के आना और इन्फॉर्म सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना वापस से।
वो चीज़ यहाँ पर रखी गई है। नीड क्या थी डिक्लेरेशन की? देखो जो 46 एल डी सीज है ना, बहुत ज़बरदस्त तरीके से गाइस वो हिट हुई हैं by COVID nineteen, by the climate crisis. तो इसीलिए वहाँ पर ऐसा करा जा रहा है। डेट बर्डन्स बहुत ज़्यादा हैं, इनइक्वालिटी बहुत फेस कर रहे हैं, इकोनॉमिक शॉक्स बहुत लगे हुए हैं। तो they have contributed minimally to carbon dioxide emissions. बेचारों ने तो कोई मना नहीं करा क्योंकि इनके पास बर्डन भी कम होना चाहिए ना क्लाइमेट चेंज इम्पैक्ट्स का। तो ऐसी कंट्री जिसमें कि 33 अफ्रीकन नेशंस हैं जो कि आपका चैलेंज फेस कर रहे हैं हाई डेट कॉस्ट का, इनएडिक्वेट लिक्विडिटी का। तो एलडीसी जो है वो वर्स्ट परफॉर्मर्स हैं on the progress made on towards achieving SDGs, और इसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट है 2022 की, उसमें रिलेटेड यहाँ बनाया गया है। इसके अलावा नेक्स्ट न्यूज़ आपको ध्यान में रखनी है कि आईएमडी यानी कि ये आपका मॉडर्न जो आपका मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है, डिपार्टमेंट है, उसने डेवलप किया एक मोबाइल ऐप जिसका नाम है मौसम। वो क्या करेगा, वेदर फॉरकास्टिंग में काम करेगा। मेघदूत है फॉर एग्रोमेट एडवाइजरी डिसमिनेशन के लिए, और दामिनी ऐप बनाई गई है फॉर लाइटनिंग अलर्ट के लिए। अलग अलग तीन तरह की ऐप्स को याद रखना है नाम, क्योंकि गाइस देखो यही फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस अगर आ जाते हैं तो हम उसको आसानी से आंसर कर पाएँ, इसीलिए आपको यहाँ पर ये बताया गया है। Now let's move to the news analysis part. तो आपको पता ही चला जैसे कि एक्सपोर्ट फॉल कर गया है eight point eight percent, trade deficit shrink कर गया ओवर सेवन परसेंट, ठीक है। तो इसका यही रीज़न है क्योंकि हमारा जो oil and non oil export था वो कॉन्ट्रैक्ट कर गया है, हमारा इंपोर्ट जो है गोल्ड के लिए वो भी ड्रॉप कर गया है, इस वजह से ऐसा देखने को हमें मिल रहा है। Now let's move to the next news. तो इसमें ना यहाँ पर एक आया हुआ है आज का जो आर्टिकल था, editorial article, that is Brahmapuram as a policy game changer for Kerala. यहाँ पर अभी आपने रिसेंटली सुना होगा और ऑथर के इसमें कुछ पॉइंट ऑफ व्यू हैं, उसको डिस्कस करते हैं और आगे मूव कर जाते हैं। देखो Brahmapuram as a policy game changer for Kerala में यहाँ पर बताया गया है कि अभी रिसेंटली मैंने आपको रिसेंटली न्यूज़ भी शेयर की थी ना कि जो लैंडफिल केरला की जो फायर वहाँ पे लग गई है, हज़ार सौ एकड़ की वो ज़मीन थी ब्रह्मपुरम की, आउटर फ्रिंजेस ऑफ कोची में थी, वहाँ का मतलब बहुत ही बुरा हाल इसका देखा गया कि आसपास का जो नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट था अल्फूजा, जो बहुत इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन था, वहाँ पर एक्स्ट्राऑर्डिनरी ब्यूटी, नेचुरल ब्यूटी ख़राब हुई। वहाँ पे स्कूल्स को बंद करना पड़ा सेफ्टी फॉर चिल्ड्रन देखने के लिए, रेसिडेंट्स को एडवाइस किया गया कि वो मास्क पहने, इंडोर रहें। और इसमें ना बर्निंग प्लास्टिक और मेटल्स के जो मेजरली एक आपके इम्प्लीकेशंस आए हैं, उसने पूरा एयर को ख़राब कर दिया। तो कोची का जो फ्यूचर है वो कह रहा है कि कितना कंजेनल होम, इतना बहुत ही स्मूदर जगह है यहाँ पे रहने के लिए, टूरिस्ट डेस्टिनेशन था ये, लेकिन इस तरह का क्राइसिस तो उसको पूरा तरह से तबाह कर देगा। तो ब्रह्मपुरम दिखाता क्या है, दिखाता ये है कि देखो जी यहाँ पर ना पुअर पब्लिक सर्विसेज है in the form of waste waste management. यहाँ पर इस वजह से डीप इनसिक्योरिटी लोगों के बीच में है, यहाँ पर फेलियर हो गया in effective regulations of harmful human activities का। तो कोची का जो करंट प्रोडक्टमेंट है is not unique, all over Kerala अगर आप देखो कोई अरेंजमेंट ही नहीं है, साइंटिफिक डिस्पोजेबल नहीं था यहाँ पर गार्बेज करने का, तो उस वजह से यहाँ पर इतना ज़्यादा पुअरली मैनेज इंफ्रास्ट्रक्चर है, एक्सट्रीम तरीके से वहाँ पर सिटीज़ को बुरी तरह ख़राब करा जा रहा है, हाई कंजम्पशन लेवल्स होने की वजह से ऐसा यहाँ पर देखने को मिला। तो यहाँ पर ना इसने दो तरह के पॉलिसी मेजर्स भी बताए हुए थे कि देखो दो तरह से ना चीज़ों को ब्रह्मपुरा के ठीक की जा सकती है। एक होता है आपका लेवल ऑफ पब्लिक पॉलिसी जो गवर्नमेंट का डोमेन होता है, एक होता है पब्लिक इटसेल्फ इस चीज़ को ठीक कर सकती है, दोनों मिलके जब काम करेंगे तभी केरला का लास्टिंग सोल्यूशन या इस तरह की प्रॉब्लम का लास्टिंग सोल्यूशन निकल कर आ पाएगा। तो गवर्नमेंट तो कर ही रही है, गवर्नमेंट भी अपना काम करे, रिस्पॉन्सिबली साइंटिफिक ट्रीटमेंट करे गार्बेज का साइट्स पर, ठीक है, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के साथ मिलके वो काम करना वो ज़रूरी है। और उसके साथ ही साथ यहाँ पर ये कह रहा है कि लोगों के लिए क्या ज़रूरी है, तो लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, लोग भी यहाँ पर प्रोएक्टिव रोल निभाएं, यानी कि वो अपने घर के जब डोमेस्टिकली कूड़े को जब सेग्रीगेट करके भेजेंगे, ड्राई वेट और आपका वेट गार्बेज को अगर सेग्रीगेट करके भेजेंगे तो उससे क्या होगा, घर से ही जब ये शुरुआत हो जाएगी तो फिर उसमें एक रिस्पॉन्सिबल तरीके से काम करोगे ना आप, रिस्पॉन्सिबल तरीके से काम साथ साथ consuming less and disposing the waste in a responsible manner, it make sure कि ये सारा चीज़ें इससे क्या होगा, धीरे धीरे फिर ख़त्म होती चली जाएंगी। इस तरह की बातें इसमें आर्टिकल के अंदर कही गई थी, मैंने आपको डिस्कस कर ली। Now guys let's move to the next editorial और next part of the story. तो whatever is important for us we are doing the same. इसके बाद है देखो sustainable model for your women's leadership पे बात करते हैं। देखो इस वक्त यहाँ पर ना इसमें ऑथर ने जो लिखा है वो कह रहा है कि today the world is home to a transformative generation of 900 million adolescent girls and young women, जो कि हमारे future of work and growth है। हमारे यहाँ काफ़ी सारे ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में तो हमारे पास बहुत सारे स्किल्स हैं, वुमेन लीडर्स का सेगमेंट है, चेंज मेक, चेंज मेकर्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, इनोवेटर्स हैं हमारी हिस्ट्री में। तो कह रहे हैं कि जो इंडिया है ना उसमें largest generation of girls and young women है और उसमें वाइड रेंजिंग इनिशिएटिव लिए जाने चाहिए क्रिटिकल डोमेन्स में, इनके हेल्थ का ध्यान, इनके डिजिटल टेक्नोलॉजी का ध्यान, इनका फाइनेंशियल ध्यान, इनका एजुकेशन का ध्यान, इनकी लीडरशिप बिल्डिंग हर तरह से करने की ज़रूरत है ताकि हमारा जो सस्टेनेबल गोल 5 है वो अचीव हो पाए। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स 5 क्या कहता है कि हमें वुमेन एम्पावरमेंट करना है, हमें inequality among the gender discrimination ये सब ख़त्म करना है, ठीक है। तो हमें 2030 तक अगर वो अचीव करना है तो आज से ही हमें कुछ ऐसा मॉडल तैयार करना पड़ेगा, ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार करना पड़ेगा कि women at all levels of society must have inclusion in the information and communication technology, और फिर उसके साथ ही साथ shared responsibility within the household हो, उनका इक्वल पार्टिसिपेशन हो डिसीजन मेकिंग स्पेसेस में, ऐसा यहाँ पर कहा जा रहा है। तो कह रहे हैं मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच अपनाने की ज़रूरत है ताकि एम्प्लॉयबिलिटी बढ़े, सपोर्ट फॉर लीडरशिप बढ़े, बॉडली ऑटोनॉमी हो इनके पास, ताकि ये खुल के ज़िंदगी को जी पाएँ। स्केलिंग एडटेक सोल्यूशन के बारे में बात कर रहे हैं कि as access to digital technology जो धीरे धीरे बढ़ रही है उसके साथ arena of opportunity, basic services for children and young people बढ़े। एडटेक आपको क्या देगा, एक तरह का टूल देगा जिससे कि गैप खत्म हो, किसका, एक्सेसिबिलिटी गैप एजुकेशन का थ्रू हाइब्रिड लर्निंग, और जहाँ पे गर्ल्स को पूरा एक्सेस मिले कि वो school is restricted by harmful norms, building and scaling up solutions उनके लिए कस्टमाइज़ किए जाएँ, उनका लैंग्वेज, उनका कल्चरल न्यूसेंस, इंटरनेट एक्सेसिबिलिटी उनको हर तरह से प्रोवाइड की जाए। तो कह रहा है कि इवन वर्ल्ड बैंक ने ये भी नोट करा कि भाई 43% जो इंडियन स्टेम है, यानी कि science, technology, engineering and mathematics से ग्रेजुएट्स हैं, Are women. However, not all of them are represented in the workforce and tech leadership. लेकिन यहाँ पे साथ साथ कह रहे हैं जो स्टेम एजुकेशन है among girls appears to have picked up pace over the years. और यहाँ पर ऐसे जो स्टीरियोटाइप्स होते थे कि मैस्कुलिन डोमेन्स हैं ये सारी की सारी, वो सबसे बाहर आ रहे हैं। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि लेकिन और भी हमें और अच्छा करना पड़ेगा, डोमेट जेंडर नॉर्म्स को हमें जो डिस्प्रोपोर्शनलिटी एलोकेट हो रखे हैं domestically, care responsibility by women, तो representatives of men as leaders of STEM, finance, entrepreneurial fields, public perception में, इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म में, few flexible work arrangement, lack of children child care facility in the work place, सारे के सारे जो बैरियर्स हैं हमें वो सबको ख़त्म करना पड़ेगा और एक्टिवली काउंटर करना पड़ेगा कि किसी भी तरीके का स्टीरियोटाइप ना हो। तो कि अगर वुमेन के लिए स्टीरियोटाइप बना, फाइनेंशियल एजुकेशन नहीं ले सकती जी, एंटरप्रेन्योरशिप नहीं बन सकती, ओलंपियाड नहीं क्लियर कर सकती, तो इन सबसे बाहर लगा के वुमेन को एक ऐसा सोल्यूशन देना पड़ेगा ताकि वो ऐसे इकोसिस्टम में काम करे कि वो एम्पावर फील करे अपने आप को। और साथ ही साथ उसका अपनी बॉडी पे भी पूरा हक है, उसका जहाँ लगे सेक्सुअल रिलेशनशिप उसको निभाने हैं तो वहाँ निभाए, ना नहीं करे मत करे। तो and to seek health care when we need it, है ना, जब भी उसको ज़रूरत पड़े, कोई वायलेंस एंड उसको हैरासमेंट से फ्री रहे वो, ऐसी जगह उसको स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में भी उसका ज़्यादा से ज़्यादा सिनोनिम हो, प्रमोट करे अपनी लीडरशिप को, सेल्फ सफिशेंसी को, टीम वर्क करे। एडोलेसेंस गर्ल्स को यहाँ पर इंक्लूड करना चाहिए, वुमेंस को स्पोर्ट्स में बुलाना चाहिए ताकि उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़े, सेल्फ बिलीव बढ़े, है ना। नेशनल स्पोर्ट्स पॉलिसी ऐसी होनी चाहिए कि वो वल्नरेबल कम्युनिटीज़ को सबसे पहले लेकर आए, ठीक है। उसके बाद ये कह रहा है रीडिस्ट्रीब्यूट केयर वर्क भी बहुत ज़रूरी है। कह रहा है देखो डोमेस्टिक चोर्स जो है, to caring loved ones, backbone of thriving families, communities, सारा का सारा किस पे गिरा हुआ है, वुमेन पे, वुमेन ही सबको संभाल रही सारी चीज़ें। तो और इवन कोविड नाइन्टीन के क्राइसिस में तो हमने देखा कि वुमेन का बर्डन और ज़्यादा बढ़ गया। सोशो कल्चरल नॉर्म्स कुछ ऐसे हैं हमारे कि वुमेन को रिप्रोडक्टिव लेबर के लिए अनपेड रखा जाता है, तो it is crucial for us to recognise and reduce और रिडिस्ट्रीब्यूट जो unpaid care and domestic work women करती जा रही है, उसके लिए वहाँ पर भी इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी क्रिएट की जाए, उसको मेन के एकदम इक्वल रख समझा जाए। तो policies that provide services, social protection, basic infrastructure, domestic and care work में प्रमोट करना and create more paid jobs in the care economy, सारी की सारी अर्जेंट नीड है ताकि इकोनॉमिक एम्पावरमेंट हो पाए। तो इकोनॉमिक एम्पावरमेंट होगा तो फिर वो डिसीजन मेकिंग भी अच्छी बन पाएगी और उसकी लोग बात भी सुनेंगे। तो मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच, उससे क्या होगा, उसकी एम्प्लॉयबिलिटी को बढ़ाया जाए, स्पोर्ट्स लीडरशिप को बढ़ाया जाए। तो नर्चर करो अगर गर्ल की लीडरशिप को तो कलेक्टिव बहुत बड़ा एक स्टेप होगा। पहला स्टेप सबसे पहले यही है कि हम रिस्ट्रिक्टिव जेंडर नॉर्म्स को तोड़ें और बैरियर्स को तोड़ें ताकि जेंडर ट्रांसफॉर्मेटिव ग्रोथ होना शुरू हो जाए और girl and women led progress एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट में हो, इंडिया में भी और वर्ल्ड वाइड भी। This is about this article guys. Now let's move to the next news. ये रखा है reservation for women in politics, another एक आर्टिकल आपका वुमेन पर ही आया हुआ है। देखो इसमें रिसेंटली क्या हुआ कि ना, a day before her appearance in the front of the enforcement director, Delhi liquor policy case, Bharat Rashtra Samiti leader थी के कविता, उन्होंने लॉन्च किया six hour hunger strike March ten को। उन्होंने बोला कि जो early passage long pending women reservation bill रह गया है उसको बहुत ज़रूरत है कि हम उसको ठीक करें।
अब यहाँ पर ये कह रहा है कि देखो इसमें क्या निकाला गया, तो बोला गया what has been the history of political reservation for women. इन्होंने यही कहना है कि भाई बिल एक्ट बन जाए और वुमेन को रिजर्वेशन मिले, ठीक है। तो issue of reservation for women ऐसा नहीं है कि आज की कहानी है, 1931 में ही नेशनलिस्ट जो वुमेन्स होती थी उन्होंने स्टेटस ऑफ वुमेन के ऊपर क्वेश्चन उठाया था और उन्होंने बोला था कि भाई वुमेन को भी वो राइट्स, पॉलिटिकल राइट्स मिलने चाहिए। तो इसमें लेटर लिखा था बेगम शाह नवाज़ ने, सरोजनी नायडू जी ने, to seek any form of preferential treatment तो दिया जाए ताकि यूनिवर्सल डिमांड जो इंडियन वुमेन्स की है एब्सोल्यूट इक्वालिटी पॉलिटिकल स्टेटस में वो मिले। तो issue of women reservation came up in constituent assembly में काफ़ी इस पर डिबेट हुई और डिबेट होने के बाद भी कुछ कई खास रिजल्ट्स नहीं निकल कर आ रहे थे। फिर धीरे धीरे 1971 में इस पर बात चली कि वुमेन का कैसे पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन बहुत ही कम है, वुमेन लोकल बॉडीज़ में नज़र नहीं आती हैं। तो नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान आया वुमेन के लिए, रिकमेंड किया गया 1988 में और रिजर्वेशन भी प्रोवाइडेड टू वुमेन है from the level of panchayat तक तो दी जाए। तो रिकमेंडेशन में seventy third and seventy fourth historic movement आया जिसमें कि वुमेन को वन थर्ड सीट दी गई, कहाँ पर, लोकल बॉडीज़ में, whether it is in panchayati और इन दी म्यूनिसिपल कम्युनिटीज़, ठीक है। उसके बाद वुमेन रिजर्वेशन बिल है क्या, तो लोकल बॉडीज़ के बाद भाई लगा भाई हमारे पास तो पार्लियामेंट में वुमेन बहुत कम है, तो वुमेन रिजर्वेशन बिल में ये प्रपोज करा जाने लगा कि भाई 33% जो सीट्स हैं लोकसभा में और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में वुमेन को दी जानी चाहिए। तो it was first introduce in the Lok Sabha, eighty first amendment bill था सितंबर 1996 में, लेकिन बिल फिर भी फेल हो गया, जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बैठी, वो सबमिट नहीं कर पाई और बिल लैप्स कर गया। फिर 1998 में अटल बिहारी वाजपेयी जी की गवर्नमेंट आई, वहाँ पर बात की गई कि भाई वुमेन को 33% रिप्रेजेंटेशन देना ज़रूरी है, लेकिन फिर इसको मेजॉरिटी ऑफ वोट्स नहीं मिले। फिर 2008 में इस पर बात चली और होते होते अभी तक भी ये बिल नहीं हो पाया। और देखो सबसे बड़ी बात क्या है, इस बिल के लिए बहुत सारे आर्ग्यूमेंट्स चल रहे हैं कि इसमें जैसे पहले बात की जा रही है कि भाई despite the hopes of leaders of national movement women are still under represented है ना। आज भी देखो वुमेन अंडर रिप्रेजेंटेड है पार्लियामेंट के अंदर। आपको देखो सोच के बड़ी वो लगेगा कि 14% जो हमारे इंडियन पार्लियामेंट में आज वुमेन है वो हाईएस्ट है सो फार, जबकि अगर आप इसको इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन की एक रिपोर्ट थी उसमें बताया जा रहा है कि India has a fewer percentage of women if you compare it with the lower house of your neighbour countries. Neighbouring country Nepal, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh में आपके यहाँ से ज़्यादा वहाँ पर वुमेन है, वुमेन रिप्रेजेंट कर रही है पार्लियामेंट के अंदर। उसके बाद ये कह रहा है what are the arguments against the bill, bill के अगेंस्ट क्या क्या बातें की जा रही हैं। तो हम कह रहे हैं कि भाई ज़रूरत है वुमेन अगर आएगी तो वुमेन बहुत सारे इश्यूज़ को, देखो इसके फ़ायदे से यहाँ बता रहे हैं, एक आर्ग्यूमेंट है एक अगेंस्ट है। फॉर द बिल क्या है कि भाई वुमेन अगर होगी तो वो सोशल मिथ्स ख़त्म करेगी, एक्सेसिबल देन मेन होगी, है ना, कंट्रोल करेगी लिकर पॉलिसीज़ को, पब्लिक गुड्स को अच्छे इन्वेस्ट करेगी, है ना, जो भी वुमेन रिलेटेड इश्यूज़ होंगे उसको सब अच्छे से टैकल कर पाएगी। वुमेन एक खुद में एक डाइवर्सिटी है तो वो डाइवर्स इशूज़ को अपने एक आ, पर्सपेक्टिव से देख के उसको ठीक कर पाएगी। तो एक तो ये सारी बातें। इसके अगेंस्ट भी क्या है कि इसके अगेंस्ट इसमें आया है कि they say that women will not be competing on merit if there are reservation which could lower their status in society, ऐसा बोला जा रहा है, ठीक है। उसके बाद ये कह रहा है कि secondly women are unlike say a caste group which means that they are not a homogeneous community, therefore same argument made for caste based reservation can not be made for women. तो कह रहा है कि एक तो ये बात भी है कि कास्ट ग्रुप जो होते हैं उसमें भी they are not a homogeneous community से नहीं आती हैं। सेम आर्ग्यूमेंट कहा गया कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन भी वुमेन को नहीं दी जा सकती, वुमेन का interest can not be isolated from social, economic and political strata, तीसरा आर्ग्यूमेंट ये है। चौथा ये कहा जा रहा है कि रिजर्वेशन ऑफ सीट्स पार्लियामेंट में है would restrict the choice of voters to women candidates. चौथा आर्ग्यूमेंट क्या है कि रिजर्वेशन जो सीट्स की होंगी पार्लियामेंट में वो restrict the choice of voters, voters की चॉइस भी रिस्ट्रिक्ट कर देंगी। इससे क्या होगा, ऑल्टरनेटिव लोग वो ढूंढेंगे, including reservation for women in political parties. But some parties pointed out that these may not work as parties may field work, uh, women candidates in unwinnable seats पे जाके, women may contest the election but not get voted to power. तो अभी कह रहा है how many womens are there in the parliament, तो कह रहा है कि हमने इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि 14% ही है, जिस is highest in the number, but we what we need if you compare it with the neighbouring countries, तो आज भी हम बहुत लो उसमें आ रहे हैं। तो फिफ्थ यहाँ पर आर्ग्यूमेंट देखो यहाँ पर करा हुआ है कि men hold primary power as well as key positions in political system. Some have even argued that bringing women into politics could destroy the ideal family system. तो इस बिल के कुछ फ़ायदे और नुकसान बताए हैं, आपको दोनों ही बातें पता होनी चाहिए कि इसके आर्ग्यूमेंट में फॉर द बिल क्या है और अगेंस्ट द बिल क्या है, ठीक है। तो आप दोनों समझ गए सारी बातें। देखो जो इस बार का वर्ड आया हुआ है दैट इज प्रिम। प्रिम का मतलब होता है ड्रेस करना, ग्रूम करना, अपने बालों को सजाना संवारना। सिनोनिम में है ड्रेस, प्लूम और प्रीम। यूसेज में देखो ही primed his hair for the award ceremony. Guys, let's move to the next news, that is railway video surveillance system project stumped by lack of security clearance. ठीक है, यहाँ पर मतलब समझो, देखो हर्डल्स किस लिए आ रही हैं, सीसीटीवी को इम्प्लीमेंट करने के लिए, सर्वेलेंस सिस्टम बढ़ाने के लिए मेजर रेलवे स्टेशंस में अक्रॉस द कंट्री। ठीक है, क्योंकि भाई देखो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने बड़ा इंपॉर्टेंट इशू उठाया कि क्रिटिकल साइबर सेफ्टी इशू बहुत ज़्यादा है। तो as part of the enhance security measures railway implement कर रहा है video surveillance system at the hundred of stations में। तो प्रोजेक्ट इज बीइंग फाइनेंस करा जा रहा है थ्रू द निर्भया फंड, जो कि control by the ministry of women and child fund. इस फंड को सैंक्शन किया जाएगा, टेंडर को फाइनलाइज किया जाएगा। There has been inordinate delay क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा हो रहा था, सर्वेलेंस कैमरास ठीक से नहीं लग पा रहे थे, और इसको जब लगाना भी है तो टेस्टिंग करनी है साइबर सिक्योरिटी के अकॉर्डिंग। तो टेस्टिंग को क्या कौन करेगा? The standardisation testing and quality certification directorate ministry of electronics and information technology ये काम करेगी। तो despite constant reminders and follow of ministry of railways के साथ after the contract agreement में प्लेस, सिंगल कैमरा मैन्युफैक्चर ने भी ये काम नहीं करा। फिर मीटिंग बुलाई गई, नीति आयोग कन्वेन नीति on July 30 2019 इन्वॉल्विंग कुछ ऑफिशियल्स बुलाए, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के, डिज़ाइन रिसर्च डिज़ाइन रेलटेल सब बुलाए। तो it was decided to make security auditing की जाए और टेस्टिंग मैंडेटरी किया जाए डेटा प्रोटेक्शन के लिए। तो ensure the security of the camera, network की वल्नरेबिलिटी को बचाने के लिए, ब्रीचेस को बढ़ा कर कम करने के लिए, फॉल्स अंडरटेकिंग को डिस्करेज करने के लिए इट वाज डिसाइडेड कि सिक्योरिटी ऑडिटिंग एंड टेस्टिंग जो की जाएगी रेप्यूटेड एजेंसीज करेंगी। कौन कौन करेंगी? सी आर टी इन करेगी, सर्ट इन करेगी और एस टी क्यू सी करेंगी at the time of proof of concept as well as the time of completion of project उसमें चेक किया जाएगा। तो इन केस एनी सिक्योरिटी अगर कोई ब्रीच दिखती है तो सिस्टम में आ जाएगा किसी भी स्टेज पर और कॉन्ट्रैक्ट को इमीडिएटली क्या कर दिया जाएगा, टर्मिनेट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो दिस वाज द न्यूज़। अच्छा, नेक्स्ट न्यूज़ आपका दे रखा है current procedure on inclusion on S T list adequate. Government ने कहना है जो अभी करंट प्रोसीजर चल रहा है कि कैसे शेड्यूल्ड ट्राइब को इंक्लूड किया जाए या उनको कैसे कैटेगराइज किया जाए कि this is the scheduled tribe, उसके लिए अभी तो हमारा क्राइटेरिया चल रहा है वो बिल्कुल ठीक चल रहा है। तो हमें ध्यान रखना है both the procedure and criteria had been strongly criticised as an internal government task force formed in 2014। अब ना क्राइटेरिया याद रखना आप, क्राइटेरिया क्या होता है एसटी को बनाने के लिए, शेड्यूल्ड ट्राइब को इंडिकेट करने के लिए, दैट इज प्रिमिटिव ट्रेट्स होने चाहिए, डिस्टिंक्टिव कल्चर होना चाहिए, जोग्राफिकली आइसोलेशन होना चाहिए, शाइनेस ऑफ कॉन्टैक्ट होना चाहिए with the community at large and backwardness होनी चाहिए। Procedure and criteria inclusion and को क्रिटिसाइज करा गया था, मैंने आपको बताया कि भाई ऑब्सोलीट है, लेकिन अभी बताया जा रहा है कि बिल्कुल ठीक है ये मॉडल और इसी मॉडल से बताया जाएगा कि ये एकदम सारे इंडिकेटर्स जो हैं बिल्कुल ठीक है। तो according to the model Modalities for inclusion first framed in 1999, proposal for inclusion must originate from respective state and territories. ठीक है, तो ऐसा इसमें यहाँ पर दिया है। तो आपको बिल्कुल याद रखना है कि कौन-कौन से क्राइटेरिया होते हैं जिससे कि पता चलता है कि ये अभी शेड्यूल्ड ट्राइब क्राइटेरिया में आ गई है। ठीक है, now let's move to the next news guys. अब ध्यान रखना उसके बाद है 2 years to shift to new minimum age of marriage. तो minimum year of marriage women की जो है वो रेस कर दी गई है 21 2 ईयर्स। ठीक है, 21 ईयर्स हो गई अब, मतलब कर दी जाएगी ये भी। मैन की भी 21 थी तो अभी गर्ल्स की भी, यानी कि जो वुमेन है उसकी भी 21 हो जाएगी। तो इसमें कई सारे चेंजेस किए जाएँगे, है ना। जैसे चेंजेस किस किसमें किए जाएँगे, कई सारे अमेंडमेंट्स किए जाएँगे। Age of marriage in Indian Christian marriage act 1872, Paris marriage and divorce act, Muslim law Shariat application act. Ministry has said the task force constituted before the introduction of bill in parliament और एग्जामिन करेगा correlation of age of marriage and motherhood and related aspects को देखेगा पूरा। तो कोशिश पूरी ये की जा रही है कि वुमेन की एज भी मैरिज एज अब 21 कर दी जाए। ठीक है, now let's move to the next news. Now अब देखो अभी ना यूरेशियन ऑटर दिख रहे हैं कहाँ पर, जे एंड के स्ट्रीम में, और ये देखा जा रहा है कि यहाँ पे देखो किसी भी स्पीशीज़ के मिलने का कुछ कुछ ना इंडिकेट्स हो, इंडिकेटर्स होते हैं। तो पहला फोटोग्राफिक रिकॉर्ड दिया गया सेमी एक्वेटिक कार्निवोरस मैमल्स का कि some stretches of Neeru stream, जो कि नीरू स्ट्रीम क्या है, ट्राइब्यूटरी है चिनाब रिवर की, आज तक अनपॉल्यूटेड है, तो which is a good news for all of us. तो फर्ली फोटोग्राफिक देखो ये यहाँ पर यूरेशियन ऑटर्स को लिया गया है इंफ्रारेड कैमरा से।
अब देखो यूरेशियन ऑटर्स जो है ना, मैं दो एडल्ट और वन सब एडल्ट नीरू स्ट्रीम में कैचमेंट में नज़र आया है, ठीक है। और नीरू मैंने आपको बताया है ट्राइब्यूटरी है चेनाब रिवर की, जिसका स्ट्रेच जो है away from human habitation and comprising stony beds हैं, कुछ नैरोस आपको उसमें वैली वैली दिख जाएंगी, वर्चुअली अनसुटेबल है सैंड एंड ग्रेवल माइनिंग के लिए, और कुछ यहाँ पर ऑटर सर्वाइवल यहाँ पर देखने को मिलता है। याद रखना यूरेशियन ऑटर का आईयूसीएन स्टेटस क्या है, नियर थ्रेटेंड, ठीक है। फ्लैगशिप स्पीशीज़ है, इंडिकेट करती है कि हाई क्वालिटी एक्वेटिक हैबिटेट होता है। अब अगर आप कहीं पर भी यूरेशियन ऑटर मिले ना, इसका मतलब क्या होगा, इसका सीधा सीधा मतलब है कि हाई क्वालिटी एक्वेटिक हैबिटेट है और वहाँ पे इसका उस पूरे नीरू स्ट्रीम का हेल्थ बहुत अच्छा है, इसका पता ही होता है, ठीक है। अब नीरू के बारे में याद रख लेना कि 30 किलोमीटर पेरिनियल स्ट्रीम है जो कैलाश लेक से ओरिजिनेट होती है 3900 metres above mean sea levels, और ड्रेन कहाँ होती है, चिनाब में एट पुलडोडा, ठीक है। फेड बाय 13 मेजर ट्राइब्यूटरीज भी हैं जो ट्रेवल करती हुई आती हैं। तो क्वेश्चन ये सर्वे हुआ था 16-17 का, उसमें रिवील करा गया एनिमल्स लोकली कॉल्ड हुडर और hood once habited the entire length of the Neeru and its tributary which is unable to establish a direct sighting. तो साइंटिस्ट ने कहा भाई अब ऐसे ऐसे और भी देखे जाएंगे, कैप्चर किए जाएंगे ताकि वहाँ के हेल्थ स्टेटस का भी वाटर बॉडीज़ के उसका पता भी चल पाए, ठीक है। Now let's move to the next news, that is this. South Korea ने बताया है कि वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट चिप सेंटर बन गया है using dollar two thirty billion of private investment, जो कि ज़्यादातर सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स से आ रही है। तो plan is part of the government drive to invest heavily in 6 की टेक्नोलॉजी, जैसे कि चिप है, डिस्प्ले है, बैटरीज हैं, और सारे सारे एरिया जहाँ पे कंट्रीज़ का टेक जायंट को वेल एस्टैब्लिश ऑलरेडी करा जा चुका है। तो याद रखना with dollar two thirty billion fund South Korea become the world's largest chip centre. तो आपके पास क्वेश्चन आए तो बिल्कुल आपको याद रखना है। बात गाइस यहाँ पे दे रखा है कुछ स्टेट्स को ना आइडेंटिफाई किया गया for PM textile scheme to be named soon. तो यहाँ पर ये बात करा जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल है ना, उसने शॉर्टली अपने आप को आइडेंटिफाई करा for implementation of Prime Minister's Mitra, that is mega integrated textile region and apparel park scheme, union ministry of textile के थ्रू आई है। पीएम मित्रा पार्क जो है बेसिकली बेस्ट इकोसिस्टम प्रोवाइड करेगा टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए, collectively present in one location with plug and play infrastructure. Park यहाँ पर इंप्रूव किए जाएंगे कॉम्पिटिटिवनेस, उनके टेक्सटाइल वैल्यू चेन को, उसमें फार्म, फाइबर फैक्ट्री, फैशन, ये सबको विजन रखते हुए इसकी वैल्यू को एनहांस करा जाएगा। तो vision for 2030 is to achieve an economic value of dollar two fifty billion, ताकि वो प्रोडक्शन बढ़ पाए, डॉलर हंड्रेड बिलियन का एक्सपोर्ट टेक्सटाइल अपैरल्स का रिलेटेड प्रोडक्ट्स का बढ़ पाए। तो this can be achieve through the sector है ना, जो कि बहुत ज़्यादा दिक्कत में हो, ज़्यादा उभारा जा रहा है, ठीक है। I think this is the all for today. Thank you so much. Keep listening, keep subscribing to our channel.